फ्रेंड्स, मैं तारा अपने चैनल सीखो ज़िंदगी से। फ्रेंड्स, आज हम जेंट्स जुराब, जो जेंट्स जुराब होती है, उसके अंदर हम पंजा कैसे बनाएँगे वो इस वीडियो में सीखेंगे। जो जेंट्स जुराब में पंजा होता है आगे वाला, जैसे लेडीज़ जुराब में आगे अंगूठा और पंजा अलग अलग बनते हैं तो जेंट्स जुराब में खाली हमारा पंजा पूरा होता है। जैसे जेंट्स की जुराबों में होता है, रेडीमेड जुराबों में ये पंजा ऐसे दिखाई देता है और अगर आप ऐसे करेंगे तो ये बिल्कुल रेडी लुक, मेड लुक में आएगा। तो यही वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि जेंट्स जुराब में आप ये किस प्रकार बना सकते हो। और जो मैंने ये सॉक्स बनाई है, ये जिन जेंट्स का पैर का साइज़ आठ और नौ के बीच में आता है, वो इनको आराम से आ जाएगी। और मैं स्टार्टिंग से नहीं बताऊंगी आपको इस जुराब को, क्योंकि जो लेडीज़ जुराब है सेम वैसी ही बनेगी, एड़ी वगैरह सब वैसी ही बनेगी और आप वैसे ही बना लीजिए। यहाँ पे मैंने बारह नंबर की सिलाई में यहाँ पे साठ फंदे डाले हैं और यहाँ पे थोड़ा सा बॉर्डर बनाया। कोई अगर मैं आइडिया से कहती हूँ कि डेढ़ इंच के करीब मैंने बॉर्डर बनाया, उसके बाद मैंने सीधा उल्टा सीधा उल्टा करके बनाया, सीधी सिलाई सीधी और उल्टी सिलाई उल्टी बनाई है। तो और उसको आप लंबाई में किस प्रकार बना सकते हो, अगर आपको ज़्यादा ऊपर तक चाहिए जुराब तो आप देख लीजिए, यहाँ से यहाँ पे नापिए तो सात इंच मैंने इसको बॉर्डर के साथ यहाँ तक इसकी लंबाई कंप्लीट की है। उसके बाद मैंने एड़ी निकाली है। एड़ी निकालना मैंने हर बार आपको वीडियो में बताया हुआ, अलग से भी मेरे चैनल पे एड़ी लेफ़्ट राइट कैसे बनाते हैं वो भी मैंने आप लोगों के साथ शेयर की हुई है। और उस एड़ी के बाद हमने देखिए इस जुराब में जो लेंथ रखनी है आगे, वैसे आप जिनके लिए भी बना रहे हों उनके पैर को एक बार आप ये जुराब थोड़ी सी डाल के देख लें, हाफ थोड़ी सी बुन के, एड़ी के बाद थोड़ी सी बुन के फिर आप उनके पैर का नाप ले सकते हैं। तो मैंने नौ नंबर साइज़ के लिए बनाई है, तो मैंने कम से कम इसको साढ़े सात पौने आठ इंच के करीब आगे बनाया है, सीधा उल्टा। देख लीजिए एक बार इस जुराब में बताऊंगी। ये देखिए यहाँ पे एड़ी बनाई है। एड़ी बनाने के बाद मैंने यहाँ से यहाँ से जहाँ से हमारी एड़ी यहाँ से है, यहाँ से पूरी एड़ी हमारी बन चुकी है और यहाँ से हमारी यहाँ तक की लंबाई आठ इंच के करीब लंबाई है। तो वो बनाने के बाद फिर हम पंजा निकालेंगे। और एड़ी आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं। और मुझे एक दो कमेंट्स भी आए थे कि एड़ी के बाद हमने क्या करना है। तो देखिए एड़ी के बाद आप अपने पैर में एड़ी डाल लीजिए, जो भी जिस भी पैर की बना रहे हो आप जुराब तो उसमें डाल के आप अंगूठा जहाँ तक आपका अंगूठा शुरू होता है पैर का तो वहाँ तक आप जुराब की लंबाई बनाइए। उसके बाद आप अंगूठा, पंजा जो भी बनाना है आप उसके बाद बनाइए। तो आपकी पैर की लंबाई आप एड़ी डाल के पैर के अंदर फिर आप लेंगे, क्योंकि ऐसे तो कम ज़्यादा हो जाती है जुराबें। तो और जो ये जुराब बना रही हूँ मैं, नाइलॉन की सॉक्स वूल ले रखी है मैंने। इसमें मैंने बॉर्डर में दस, सॉरी, बारह नंबर और जो सिला, बना रही हूँ मैं जिससे वो दस नंबर सिलाई से बना रही हूँ। नाइलॉन की सॉक्स वाली वूल है ये, उसी से बना रही हूँ और इस जुराब के अंदर मेरी कम से कम 200 ग्राम वूल लगी है। एक जुराब में एक गोला लग गया है सौ ग्राम का। तो चलिए फिर फ्रेंड्स बना लेते हैं आगे कि पंजा कैसे बनाना है। तो मैंने देखिए यहाँ पे एड़ी के बाद लंबाई कंप्लीट कर ली है और उसके बाद अब हमारे यहाँ पे जो साठ फंदे हैं, इनमें से हम तीस फंदे ले लेंगे। साठ फंदों में से हमने सबसे पहले तीस फंदों को बुन लेना है। तो मेरी उल्टी सिलाई आ रही है तो मैं इन तीस फंदों को ले लूँगी सबसे पहले। तो देखिए यहाँ पे मैंने तीस फंदे बुन लिए हैं उल्टे उल्टी सिलाई में। अब हमने लास्ट के फंदे छोड़ देने, यहीं से हमने टर्न हो जाना है मतलब बैक हो जाना है यहीं से। और मैं अलग अलग बनाऊँगी इनको दोनों को, क्योंकि बिगनर हैं, बिगनर के लिए आसानी हो जाएगी। बाकी आप इसको इकट्ठा भी बना सकते हो, लेकिन मैं इसको अलग अलग बना के दिखाऊँगी ताकि बिगनर जो नए नए जुराब बनाना सीख रहे हैं तो उनके लिए काफ़ी आसान हो जाएगा। तो इन तीस फंदों को हमने क्या करना है, देखिए। अब पहला फंदा उतार लूँगी और दूसरा फंदा हमने पलट लेना है ऐसे, और यहाँ पे दो का एक कर लेंगे। एक फंदा उतार लिया और अगले फंदे को पलट के दो का एक कर लेंगे। बाकी के फंदे हमने सारे सीधे बुनने हैं। यहाँ पे हमारा एक फंदा घट जाएगा। तो आपने पूरी सिलाई अब सीधी पूरी बना देनी है। सीधी साइड से आपका फंदा स्टार्टिंग में घट गया है। अब आ जाइए आप उल्टी सिलाई पे। तो उल्टी सिलाई में आपने स्टार्टिंग में पहला फंदा उतार लेना है और अगले दो फंदों का एक करना है। दो फंदों का हमने एक कर लेना है। देखिए, ये देखिए दो फंदों का एक कर लिया, यहाँ से भी एक फंदा घट गया। अब इसको भी हम पूरी उल्टी उल्टी बुन लेंगे।
और ये भी हमने यहाँ तक, जहाँ तक हमारे तीस फंदे थे, यहाँ तक बुन लेंगे पूरे फंदों को। तो देखिए यहाँ पर हमने बुन लिया इसको, फिर हम यहाँ टर्न आ जाएँगे दोबारा वापस और इस पहले फंदे को उतार लेंगे और इस फंदे को हम हमेशा यहाँ से पलटेंगे। पलटने के बाद दो का एक बनाएँगे इसको, यहाँ से देख लीजिए, ये देखिए। और अब पूरे फंदे सीधे के सीधे बनाएँगे। अब हमने हर सिलाई में सीधी तरफ हमने जब फंदा उठा के पहला फंदा उतार लेंगे और दूसरा फंदा हमने पलट के दो का एक करना है और उल्टी सिलाई में भी हमने एक फंदा उतार लेना है और नेक्स्ट वाला फंदा हमने दो का एक करना है। दोनों तरफ से हमने एक एक फंदा घटाते हुए जाना है। जब तक हमारे पास यहाँ पे टोटल बारह फंदे नहीं रह जाते तब तक हमने इनको दोनों तरफ से, सीधी तरफ से और उल्टी तरफ से एक एक फंदा घटाते हुए जाना है। तो देख लीजिए, अब मैं उल्टी तरफ फिर दिखा देती हूँ आपको एक बार। पहला फंदा उतार लेंगे और यहाँ पे दो का एक करेंगे और उसके बाद हमने पूरी ये सिलाई यहाँ तक यहाँ तक उल्टी बना लेनी है। तो देखिए यहाँ पे आगे हम फिर हमने सीधी साइड टर्न हो जाना है यहीं से और यहाँ पे वही करना है, पहला फंदा उतार लेंगे और नेक्स्ट वाला पलट लेंगे। ये फंदा पलटने से आपकी जुराब की शेप बहुत अच्छी आएगी और यहाँ पे हर बार आपने एक फंदा घटाना है। तो मैं ऐसे ही कंटिन्यू करती जाऊंगी और अपने पूरे फंदे घटा लूँगी और फिर बारह फंदे होने पे मैं आपको दिखाती हूँ कि किस तरह की इसकी लुक आई है। तो देखिए मेरे यहाँ पे जो टोटल फंदे रह गए हैं वो घटने के बाद बारह फंदे रह गए हैं और ये मेरी उल्टी सिलाई मैं उल्टी डाल दूँगी। पूरी मैंने उल्टी सिलाई उल्टी डाल दी है, देख लीजिए एक सिलाई उल्टी डाल दी है। और यहाँ से मैं आपको दिखा देती हूँ, ये देखिए हमने घटाना शुरू किया था यहाँ से और यहाँ पे टोटल फंदे मेरे दो, चार, छः, आठ, दस और बारह, तो बारह फंदे रह गए हैं। अब हम क्या करेंगे, इस धागे को थोड़ा सा काट देंगे कैंची से और ये वाला धागा हम इस वाले पल्ले में लगाएंगे। ये वाला एक हमारा बन गया, ये ये देखिए एड़ी ऐसे बनेगी और अब इसमें लगाएंगे ये वाला धागा। तो आपने क्या करना है, पहला फंदा आपने ऐसे धागा लगाएंगे और पहला फंदा बना लेंगे और यहाँ पे गांठ लगा लेंगे। दो बार आप गांठ लगा लीजिए धागे को।
और फिर बाद में इसको फिनिशिंग में सुई के अंदर डाल के कर लीजिए। और यहीं पे अब हमने उल्टी सिलाई में दो का एक कर देना है। यहाँ पे भी हमारा एक एक फंदा घटेगा और वही रिपीट करना है हमने जो उस तरफ हमने रिपीट किया है इन तीस फंदों को। सीधी तरफ से सिर्फ आपने फंदा पलटना है, बाकी आपने उल्टी तरफ से उल्टा घटाना है। तो इनको मैं पूरी सिलाई को कंप्लीट कर लेती हूँ। और ये देखिए यहाँ हो गई कंप्लीट। अब हमने पहला फंदा उतार लेना है और नेक्स्ट फंदा हमने पलट लेना है। पलटने के बाद हमने दो का एक कर लेना है और बाकी हमने जो फंदे हैं हमने सीधे बुन लेने हैं। यहाँ से देखिए, देखिए तो अब हमने ऐसे ही करते जाना है और यहाँ पे भी बारह फंदे जब तक हमारे नहीं रह जाते तो हमने इनको घटाते जाना दोनों को। तो ये भी मैं ऐसे ही कंप्लीट करके फिर आपको दिखाती हूँ। यहाँ पे भी मेरे बारह फंदे रह गए हैं, सारे फंदे घट गए हैं और बारह फंदे इस तरफ हैं। तो अब हमने क्या करना है, इन फंदों को मैंने बुन के बारह फंदों को बुन लेंगे और ऐसे इनको बुन के और हमने इनको सीधा सीधा मिला देना है। ऐसे ये सीधा सीधा मिला देंगे। ये देखिए, देखिए सीधा सीधा मिला के आपने तीसरी सिलाई से इनको घटा देना है। और पीछे आपने छोटा सा धागा रखा हुआ था, वो पहले काटा हुआ था, तो आपने पिछली सिलाई से एक फंदा उतार के आगे सिलाई में डालना है यहाँ पे, और यहाँ दो का एक कर देना है और इस धागे को ऐसे कर लेंगे और यहाँ पे दो का एक कर देंगे, दो का एक कर लेंगे। फिर पिछली सिलाई से धागा उतार, फंदा उतारेंगे, एक कर लेंगे और इस फंदे को चढ़ा देंगे। अभी यहाँ पे हमारा तीन का एक हो जाएगा। पहले हमारा दो का एक होगा, फिर तीन का एक। हर बार आपने ऐसे ही करना है, पिछली सिलाई से आगे फंदा डालना है सिलाई में और ये डालना है और यहाँ पे तीन का एक। फिर ऐसे ही करेंगे, यही रिपीट करते जाएंगे और थोड़ा सा हाथ टाइट रखेंगे और यहाँ पे तीन का एक। जैसे हम घटाते हैं कोई भी चीज़, ऐसे आपने पूरे फंदों को हमने इन बाईस, सॉरी, बारह बारह फंदों को हमने ऐसे घटा देना है।
अब देखिए यहाँ पे हमारे एक एक फंदे रह गए हैं तो हमने इनको भी एक सिलाई छोड़ देंगे और और इन तीन फंदों का हमने ऐसे और ये धागा तोड़ लेंगे। इसको आप लंबा तोड़ लीजिए क्योंकि सिलाई के लिए आपने फिर अलग से धागा लगाना पड़ेगा, इसलिए इस धागे को आपने लंबा तोड़ लेना है ऐसे। और अब आपने इसके अंदर से इस धागे को डाल देना ऐसे और ऐसे गांठ लगा देनी है। तो ये देखिए हमारी एड़ी पैर की बन के तैयार हो गई। अब देखिए सीधी करके दिखा दूँ आपको, यहाँ से आपने इसकी सिलाई करनी है पहले और फिर आपने इस तरफ से सिलाई करनी है। एक बार मैं आपको दिखा देती हूँ थोड़ी सिलाई करके, ये धागा बचा हुआ है। तो देखिए यहाँ पे हमने यहाँ से और यहाँ से उल्टे उल्टी तरफ कर लीजिए, आपकी मर्जी है वो, यहाँ से। तो देखिए मैंने अलग धागे में ये अलग ऊन डाल ली है, ये छोटा है धागा। तो यहाँ से आपने यहाँ से ये देखिए यहाँ से पहले आपने गांठ लगा लीजिए और इनको बाद में फिनिशिंग कर लीजिए सारे धागों को। और आपने दोनों तरफ से ऐसे सिलते हुए जाना, जैसे हम सिंपल सिलते हैं। ये उल्टी तरफ से सिलाई कर रही हूँ मैं। आप चाहें तो आप सीधी साइड से भी इसको सिल सकते हैं, लेकिन मैं उल्टी तरफ से सिलाई कर रही हूँ। फिर आपने थोड़ी सॉक्स ऐसे खोल लेनी है और यहाँ से हल्के हाथों से, टाइट नहीं करना यहाँ पे, और यहाँ प्लस जैसे निशान से ऐसे। फिर आपने बैक इसको ऐसे डालते जाना है ताकि हमारा धागा ऊपर जाके हम तोड़ पाएँ। ऐसे इसको ज़्यादा खींचिए मत।
और आप चाहें इस धागे को भी आप सिलाई सुई में डाल के ऊपर फिनिशिंग कर दें इसकी गई और इसको काट दीजिए। देखिए, इसको काट दीजिए और ये धागा भी आप डाल के फिनिशिंग कर दीजिए। अब आ जाइए इस तरफ। इस तरफ आपकी पूरी जुराब, एक तरफ तो आपकी थोड़ी सी ये जुराब सिलेगी, ये ये वाली, और इस तरफ से आपने पूरी सिलाई करनी है यहाँ से यहाँ तक, यहाँ तक। तो ये पूरी एक तरफ होगी, तो इस तरफ आप धागा बड़ा लगा लीजिए और सिल लीजिए। तो मैं इसको सिल के फिर इसका फाइनल लुक दिखाती हूँ। मेरी यहाँ पूरी सिलाई कंप्लीट हो गई है। मैंने पूरी सिलाई यहाँ से यहाँ तक कर दी है इसकी, और जो जुराब का फाइनल लुक है वो देख लीजिए। बाकी आपने स्टार्टिंग में थंबनेल पे देख ही लिया होगा। और एक बात और कहना चाहूँगी फ्रेंड्स, आप जब भी सॉक्स बनाएं, क्योंकि सबका हाथ एक जैसा नहीं होता, तो कईयों की जुराब बड़ी हो जाती है, छोटी हो जाती है, तो आप क्या कीजिए, जुराब बनाते बनाते जिसके लिए भी बना रहे हो तो आप उनका पैर का नाप ले लीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, ये नौ नंबर पैर के लिए ये जुराब बनाई हुई है और बहुत ही अच्छी बन के आई है। तो देखिए, आप इस प्रकार जेंट्स जुराब बना सकते हैं। और वीडियो यूज़फुल लगी है तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। और जो भी आपके कमेंट्स हैं, जो भी आप पूछना चाहते हो, वो मुझे आप कमेंट्स बॉक्स में पूछ सकते हो। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.